नमस्कार आप देख रहे हैं वीके न्यूज और मैं आपके साथ निदी वोख रियार टेलिविजिन का मोस्ट अवेटेड एंड मोस्ट वॉच्ट रियल्टी शो बिग बॉस एक बार फिर से अपने नए सीजन के साथ दर्शकों का मनुरंजन करने के लिए तैयार है 29 सितंबर से बिग बॉस सीजन 13 नए तड़के के साथ आने वाला है जिसमें कई जानिमानी हस्तियां भी शिरकत करने वाली है लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं बिग बॉस के घर की जहां कंटेस्टेंट को करीब 100 दिन तक रहना पड़ता है हर फेसिलिटी से लेग ये घर इस बार पिछले सीजन के मुकाबले काफी आलग नज़र आ रहा है जिहार सीजन चुरू होने से पहले ही सोशल मीडिया पर बिग बॉस 13 के घर की कुछ तस्वीरे वाइरल हो रही है जिसमें ये घर काफी खुबसूरत नज़र आ रहा है इस बार जो सबसे शांदार चीज है वो है बिग बॉस हाउस की एंट्री गेट जिसे बीबी शेप दिया गया है इस शांदार गेट को ग्रीन प्लांट से डेकोरेट किया गया है जो काफी वाइपरेट है तो वहीं चलते हैं घर के अंदर से आई तस्वीरों की तरफ तो इस बार बिग बॉस हाउस में ब्राइट कलर और लाउड इंटिरियर को तरजी दी गई है ये तस्वीर लिविंग डूम की है जो परपल कलर के सोफेग घर को आलिशान रुखते रहे है तो वहीं अब बात कर लेते हैं बिग बॉस हाउस के ओपन लिविंग डूम की तो इसे मॉडरन बनाने के लिए एंटिक शोपीस और फरनीचर से सचाया गया है आप देश सकते हैं घर में दिवारों पर यो, थम्स अफ, पीस आउट, हुआर यू, जेस्टर लिखे हुए है ये तो आप जानते ही है कि बिग बॉस का किचिन शो के लिए कितना जरूरी है जहां सेलिब्रीटीज के बीच अकसर तू-तूमे में होती रहती है लाज्ट्यो सीजन की विनर है चुकि शिलपा शिंदे और दीपी का ककड़ इब्राहिम ने बिग बॉस के किचिन स्ट्रेटेजी को ही अपनाया था इस बार किचिन को भी वाइब्रेंट लुक दिया गया है और क्रीम कलर की वाल भी काफी खुबसूरत लग रही है डाइनिंग एरिया भी लाजवाब तयार किया गया है जिसकी वाल एनिमल क्राफ्ट है तो हैं इस बार बिग बॉस का बेड्रूम कुछ इस तरह होगा जहां सामने की वाल पर 20 स्पेशन लिखा हुआ है वहीं साइड वाल पर रोमेंटिक जिस्चर लगे हुए हैं बेड्रूम के फरनीचर की बात करें तो इस बार बेड्रूम में परपल कलर का सोफा भी है और अगर आप ठान से देखें तो जमीन पर आपको एक घड़ी बनी दिख रही होगी जिसके उपर नौ की शेप का एक सोफा रखा हुआ है हर बार की तरह इस बार भी बिक बॉस 13 के खर का हर एक कोणा खास है बिक बॉस हाउस में वाशूम से लेकर कनफेशन रूम तक हर एक छीज बेहत खुबशूरत है हर जगा Big Boss की आँख बनी हुई है ताकि Contestant को पता चले कि Big Boss की नजर उन पर हर वक्त बनी हुई है Overall बात करें तो इस बार खर में Animal Artwork जादा नजर आ रहा है Interior में Green और Purple कलर जादा है बता दे इस बार Big Boss का सिट मुंबई की Film City में बनाया गया है इससे पहले के Seasons का सिट गोरे गाउं में था वहीं शो में देवोलीना भटचार जी और सिदार्थ मलोत्रा की Entry भी कार्फॉम हो गई है तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें comment box में ज़रूर बता है